नमस्कार मैं उप्रिया आज है 13 अगस्त खबरों की दरफ बढ़ने से पहले हमारे सभी तर्शकों के लिए एहम खबर अगर आप रोजगार की तलाश में बैठे हैं और आपको रोजगार से जुड़े समाचार की तलाश है तो आप हमारे यूट्यूब चानल जीओवी पीवीटी को सब्सक्राइब करें ग्यात हो हमारे चानल पर आपको डेली प्राइवेट से लेकर सरकारी नौकरी की ताजा जानकारी मिलेगी हमारे चानल को सब्सक्राइब ज़रूर करें अब चले बढ़ते हैं सुर्ख्यों की उपार बिहार में 11 शहरों के 276 केंद्रों पर आज होगी बेड और CET की परिक्षा खत्रे के निशान से उपर आई गंगा, हुई अंडियारेव की तैनाती बिहार के दो आईएस और दस प्रसाश्रिक सेवा के अधिकारियों का हुआ तबाता 15 अगस्त तक बिहार के सभी जिलों के लिए जारी हुआ अलर्ट सुशान सिंग राजपूत के दोस्स सिधार्थ पिठानी की जमानत अरजी हुई खारिज अब चले बढ़ते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों की और विस्तार से महिला एवं बालविकास निगम समाज चनल्जान विभाग पटना बिहार ने निकाली रख लिए इन पदों के लिए अनुसाशन की बात करें तो आजिवी का संस्थागत विकास सुश्मिवित, अभी सरन, संचार और प्रलेखन, श्रमता निर्मान, कारिकरम प्रबंधन, विपनन, सहप, परियोजना, अजीविका और आई भी तै की गई है इसके साथ ही सेक्षनिक योगिता की बात करें तो अभी हर्थियों के पास अनुभव के साथ प्रसांगिक विश्यव छेत्र में डिप्लोमा, डिग्री या पीजी का होना अनिवारे है इच्छुक और योगियो मिद्वार 30 अगस्त 2021 तका अधिकारिक वेबसाइट dc.bis.nic.in पर जाकर आवेदन भर सकते हैं इसके साथ ही आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गया, वेबलिंग पर जाकर सारी जानकारी भी ले सकते हैं राखी के दिन बिहार की बहनों को बिहार सरकार ने दी बड़ी सौगात राखी का त्योहार 22 अगस्त को मनाय जाना है हाला कि राखी के पावनमसर आने में अभी समय है लेकिन बिहार सरकार ने बिहार की बहनों के लिए अभी से ही एक एहम घोशना की है जुसके तहट बिहार राज पत परिवान निगम की सिटी सुबस की बसों में महिला मुफ्त में यात्रा कर सकेंगी राखी के दिन सिटी बस में कितनी भी दूर तक सफर करने के लिए उन्हें किसी तरह का किराया नहीं देना होगा वही दूसरे दरफ बेहन भाईयों के लिए राखी के तेवहार को खास बनाने के लिए डाक विभाग भी ततपर है यही कारण है कि दूसरे राजवी या देश में रहने वाले भाई बेहनों की राखी समय पर पहुचे इसकी जिम्मेदारी विभाग ने उठा ली है जजों की नियुकती के लिए पटना हाई कोट कोलेजियम ने इन नामों की की सिफारिश पटना हाई कोट के जजों की नियुक्ति के लिए नामों की सिफारिश की गई है जिसके तहर्ट चीफ जस्टिस संजय करोल जस्टिस अश्विनी कुमार सिंग और जस्टिस विकास जैन की कोलेजियम ने जजों की नियुकति के लिए 20 नामों को पेश किया है जिसमें वकील को अभी पतना हाई कोट में जजों की कुल स्विक्रित पदों की एक तिहाई जज भी कारेरत है खत्रे के निशाद से उपर हुई गंगा हुई NDRF की तैनाती बिहार के कई जुले बाड की चपेट में आ गये हैं वहीं अब मुख्यमंत्री नितेश कुमार के निरिक्षण के बाद आपदा प्रबंदल विभाग ने NDRF की 14 और SDRF की 14 टीमों की तैनाती कर दी है जिसके तहत NDRF की टीम वैशाली में दो, सारन में दो, बकसर में दो, बक्तियारपूर में दो, मुंगेर में दो, दिदारगंज में दो, दिगहा में दो टीमों को तैनात किया गया है दूसरी तरफ SDRF की भी टीम तैनात की गई है इसके साथ ही भोजपुर, मुंगेर, बक्तियार, पुरसहीत अन इलाकों में तैनाथ टीमों को 24 घंटे सतर्क रहने का निर्देश तो दिया गया ही है साथ ही साथ बाठ प्रभावित इलाकों में नाओ की माध्यम से मेडिकल टीम को भी तैनाथ कर दिया गया है बिहार के दो IAS और दस प्रशास्तिक सेवा के अधिकारियों का हुआ तबादला बिहार सरकार के दो IAS अधिकारियों का तबादला किया गया है इनमें बिहार प्रशास्तिक सेवा के दस अधिकारियों का तबादला किया गया जिसके तहट I.S. अफसर राम अनुगरह नारायन सिंग को PHED विभाग का सयुक्त सच्विफ बनाए गया है इधर भारतिय तक्नीक सेवा के अरविंद कुमार चौधरी को सूशना प्रावेधिक में विशेश सच्विफ बनाए गया है इधर भार प्रशास्तिक सेवा में 10 अधिकारियों का तबादला किया गया है जिसमें पुरशोतम पासवान, अनिल कुमार, रजनीश कुमार, नूर एहमद शिवली, सुनील दत, प्रवीन कुमार गुपता, अशोक कुमार, सुभीर रंजन, श्रया कशब, पूजा कुमारी का नाम शामिल है, बिहार के 10 शहरों में शुरू होगा इमर्जेंसी रिस्पॉंस सपोर्ट सिस्टम, देश स्तर पर इमर्जेंसी रिस्पॉंस सपोर्ट सिस्टम, एक-एक-दो लागू होने वाला है, जो की एक साथ देश के कई राज्यों में लागू हो जाएगा, और सबसे खास बात यह है कि इस योजा में बिहार के 10 शेहरों को भी श्रमल किया गया है इसके लिए अवश्रक कारवाई शुरू कर दी गई है पटना में भी इस सिस्टम को शुरू किया जाएगा इस बाबत पटनाजुले के थानेदारों और पुलिस कर्मियों को ट्रेनिंग देने का काम शुरू कर दिया गया है हाला कि अभी यह ट्रेनिंग SSP कारियाले में पुलिस कर्मियों को दी जा रही है ताकि वो सिस्टम को समच सके और उसके अनुरूप आगे की कारवाई कर सके इस दौरान इन पुलिस कर्मियों को बताय जाएगा कि वो अपने अपने थाना शेत्र के अपराध क्रस्त अलाके के फोटो को इमर्जेंसी रिस्पॉंस सपोर्ट सिस्टम आप पर अपलोड कर दें बिहार पंचायत के लिए जारी होगी इतनी करोर राशी राजन इर्बाचन आयोग ने अब एक बार फिर से पंचायत चनाफ को लेकर बड़ी जानकारी साज़ा की है जिसके तहर छटी राजवित आयोग की अनुसंचा के इस वित्य वर्ष 2021-22 में त्रीस्तरिये पंचायती राश संसा को 4900 करोर रुपे मिलने वाले हैं जिसका उपयोग पंचायतों में होने वाले विकास कारियों में किया जाएगा ग्याथो बिहार में 8,066 ग्राम पंचायत, 534 पंचायत समीतियां और 38 जिला परिशद है जिसके तहत अब पंचायतों को छटे राजवित आयोग से मिलने वाली राशी का 70% हिस्सा ग्राम बाकी बचा 30 में से 15-15 प्रतिशद राशी, जिला परिशदों और पंचायत समीतियों को दी जाएगी राजसरकार के इस निरने के बाद पंचायती राद विभाग अपनी तयारियों में जुट गया है मच्री पालन को बढ़ावा देने के लिए अब उडाही के लिए भी सरकार देगी सबसिरी कारों की मारे तो कोविट के प्रभाव को कम करनी के लिए राजु की स्कीम का मुख्य उद्देश मतस्य उत्पादक्ता एवं उत्पादन में वृद्धी कर लोगों को रोजगार के अफसर मुहाया करवाना है वहें इजबावत पशु एवं मतस्य संसाधन विभाग के मंतरी मुकेश सहनी ने पदादिकारियों को छेतर में जाकर मतस्य क्रिशक एवं अच्छवारों से संबाद करनी के निर्देश भी दिये हैं आज मनाई जाएगी सावन की नाग पंचमी सावन महीना हिंदु धर्म में विशेश महत्व रखता है क्योंकि इस महीने में हिंदु धर्म से जुड़े कई परवतियों हाराते हैं उन्ही में से एक है नाग पंचमी जो की आज मनाई जाएगी आज के दिन नाग देवता की पूजा पूरे विधिविधान से की जाती है पौरानिक काल के अनुसार सर्पो को देवता के रूप में पूजा जाता है नाग पंचमी की पूजा से जीवन में काल सर्प दोश से छिटकारा मिलता है इस बार 12 अगस्त 2021 से गुरुबार दो पहर 3 बचकर 24 मिनट से यह शुरू हो गया था जो कि 13 अगस्त यानि आज दो पहर 1 बचकर 42 मिनट तक जानी रहेगा बिहार जेलों में बड़े पैमाने पर हुआ तबादला बिहार के कई जेलों में पोस्टेड सूप्री टेंडन का तबादला खर दिया गया है ग्रवेभा की तरब से तबादले की अधिसू श्राजवारी कर दिया गई है मिली जानकारे के मताविक राजीव कुमार सिंग को सहाय कारा महा निरीक्शक, मुख्याले, कारा और सुधार सेवाई निरीक्श नाले पतना, व्रजेश संग महता को मुदफरपुर सेंट्रल जेल का सूपरीटेंडट, मनोज कुमार सनह को सीता मर्णी मंदल कारा का वहीं जलज कुमार को मधुबनी मंडल कारा में अधिक्षा के रूप में तैनाथ किया गया है। गनमूल, समनांतर श्रेनी और विभिन प्रकार के समीकर्णों का वर्णन है। यह ग्रंत संस्कृत में लिखी गई है। इसके साथ ही आरेभट का खगोल विज्ञान में भी बहुत बड़ा योगदान रहा है। आरेभट की खगोल विज्ञान प्रनाली और द्योग यक प्रनाली कहलाती है। BPSC ने जारी की परिक्षाओं की तारीख बिहार लोग से वायोग ने विभिन परिक्षाओं की तारीख की घोश्टा कर दी है। विभिन तारीखों में 12 दिसंबर तक संचालित होंगी। कोरोना की कारण परिक्षा के आयोजन में देरी हुई है। देशवासियों से अपील की है कि घर-घर से जवानों के लिए राखी के साथ संदेश भेजे जिससे उनका आत्मबल बना रहे। प्रोटसाहन मिले और वो भी देश सेवा में लगे हुए तेवहार को मना सके। इसके लिए डाक विभाग ने 15 रुपे दर तै की है यानि कि अब मात्र 15 रुपे में सरहत पर तैनात जवानों को राखी भेजी जा सकते है। बिहार में COVID-19 के मिले 50 से कम मामले। में 1, मध्यपुरा में 2, मधुबनी में 6, पटना में 4, पुर्णिया में 4, रोहतास में 1, सहरसा में 1, समस्तिपुर में 3, सीतामडी में 3, सिवान में 1 मामले की पुष्टी हुई है। मही 47 मरीज ठीक हो कर घर वापस लोटे है। 15 अगस्तर बिहार के सभी जिलों के लिए जारी हुआ अलर्ट। मौसम विज्ञानिकों ने नेपाल की 23-66 शेत्रों में भारी बारिश की चेतामडी जारी की है। ग्यातो मौसम विभाग ने जिंजिलों के लिए भारी बारिश की चेतामडी जारी की है। इसमें किशन गंच, अरड़िया, मधुबनी, सीता मढ़ी, सुपॉल के साथ पुर्वी और पश्यमी चंपारन जुलेश शामिल है। इस बावत विभाग ने बताया कि उत्तर बिहार पावर डिस्रिब्यूशन और दक्षिन बिहार पावर डिस्रिब्यूशन के तहट आने वाली सभी उपभोगता, अब मोबायर की मदद से ही बिज्री कनेक्शन की सुबधा ले सकते हैं। पंचायती राज विभाग ने ग्रामीन पेजल निश्चय योज्रा के तहट श्रिकायत के लिए जारी किया नमबर। ऐसे में कुछ घर अभी भी पेजल आपूरती योज्रा से वंचुत रह गया हैं। ऐसे में लाभुको द्वारा पेजल योज्रा से सम्बंदित किसी भी प्रकार के श्रिकायत के लिए टोल फ्री नमबर विभाग ने जारी कर दिया है। इसके तहट आप 18-00-12-3-1-1-2-1 पर कॉल कर के श्रिकायत दर्च करवा सकते हैं। सीबीसी की दसवी बारवी कंपार्टमेंट परिक्षा की डेट शीट हुई जारी। सीबीसी ने हाल ही में दसवी परिक्षा के परिणाम की घोशना कर दी है। जो कि आपको सीबीसी की आधिकारिक विबसाइट cbsc.nic.in पर आसानी से मिल जाएगी जिसके तहट कक्षा 10 और 12 वी के लिए सुधार परिक्षा 16 अगस्त से 15 सितमबर 2021 तक आयोजित की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दे कि कमपार्टमेंट परिक्षा देश और विदेश पे निर्धारित केंद्रों पर आयोजित की जाएगी। परिक्षाएं COVID-19 प्रोटोकॉल का पालन करते वे आयोजित की जाएगी। इसके साथ ही ये भी आप जालने कि सीबियसी कक्षा 12 वी बोर्ट परिक्षा के परिक्षा के परिनाम 30 जुलाई को जारी किये गए थे। एन डी पी एस कोट में दायर की गई थी इसकी पुष्टी सिधार्थ पिथानी के वकील तारक सेद द्वारा की गई है रिपोर्ट के अनुसार नार्कोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के जोनल डिरेक्टर समीर वानखेरे ने खुलासा किया है कि कोट ने पिथानी की जमानत अर्जी इसलिए खारिज की क्योंकि उन्हें जमानत अर्जी में कोई योगिता नहीं मिली तेजस्वी आदब ने युवाओं से की खास अपील बीते दिन अंतरास्ट्रे युवा दिवस पर कई तरहे के कारिक्रम का योजन किया गया था इस दोरान नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी आदब ने भी इसको लेकर एक ट्वीट जारी किया है उन्हें युवाओं को अपने उत्साह और सकरात्मक उरजा का उपयोग रचरात्मक कारियों में लगाने की अपील की है जो इसके तहट उन्हें ने अंतरास्ट्रे युवा दिवस की शुबकाम नाई तो दिही साथ ही कहा कि युवाज जीवन का वो चरण है जो उत्साह और सकरात्मक उर्जा से भरा होता है यह अपनी शम्ता को बनाने और महसूस कर उसे समाज और राश्ट्र की सेवा में लगाने का समय है बिहार के कॉलेजों में स्वास्त विभाग खोलेगा सेहत केंदर ग्रामीन इलाकों में स्वास्त सेवाओं को विस्तार करने की योचना के साथ काम शुरू हो चुका है जिसके तहट स्वास्त विभाग कॉलेज जाने वाले युवाओं को भी बहतर स्वास्त जीवन के गुर बताएगा विभाग की यही ओज़ना है कि ग्रामीन इलाकों में विस्तार करने के लिए सिहत केंद्र खोला जाए इसकी तैयारी शुरू कर दी गई है जिसके तहट सिहत केंद्र में स्वास्ते विभाग सलाहकार की प्रतिन्युक्ती होगी साथ ही HIV समेत अन्य विमारियों के बचाव के गुड़ बताए जाएंगे इसके अलावा मुबाइल आप्लिकेशन के उपियों की जानकारी दी जाएगी स्वास्ते विभा की यही कोशिशे की ग्रामेन इलाकों में स्वास्ते की प्रती होने वाली चुंता से हर नागरिक को मुख्त किया जाए इस बावत कॉलेज में सिहत केंद्र बनाने का प्रस्ताव राजे एड्स कंट्रोल सुसाइटी की तरफ से भेज दिया गया है बिहार में 11 शहरों के 276 किंद्रों पर आज होगी बेड और CET की परिक्षा लंबे इंतिजार के बाद आखिरकार बेड CET की परिक्षा का आयोजन होने जा रहा है कोरोना के कारण स्थागित हुई इस परिक्षा का आयोजन 11 शहरों के 276 केंद्रों पर आज आयोजित किया जाएगा जिसके तहट आज 11 बजे सुबह से 1 बजे तक इस परिक्षा का आयोजन करवाय जाएगा जिसमें कुल मिलाकर 1,36,772 अभ्यर्थी हिसा लेने वाले है वहीं आज आयोजित होने वाली इस परिक्षा में महिलाओं और पुरुषों के लिए अलग-अलग केंद्र बनाए गया है जिसके तहट महिलाओं के लिए 117 तो महिप पुरुष अभ्यर्थियों के लिए 169 परिक्षा केंद्र बनाए गया है वहीं प्रवेश परिक्षा में 75,525 पुरुष और 61,238 महिला और 9 ट्रांसजेंडर परिक्षा में श्रामिल किया गया है हाला कि कोशिश यही है कि परिक्षा का आयोजन कोरोना प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते वे कदाचार मुक्त करवाये जा सके ध्यान रहे सभी छात्रों को दो घंटे पहले सेंटर पर आने की सलाह दी गई है जूम पर जड़ा अब तक का सबसे खास फीचर कोरोना काल में जूम अप्लिकेशन लोगों की जिंदगी का खास हिसा बन गया है यही कारण है कि जूम ने अब अपने यूजर को और खास सुविधा देने के लिए नए फीचर को लाँच कर दिया है जिसके तेह चात्रों को ध्यान में रखते वे जूम ने फोकस मोड को लाँच किया है खास बात यह है कि इस फीचर के आने से स्टूडिन्स का ध्यान वर्चुल क्लास के दौरा नहीं भटकेगा मैं दूसरे दरफ सिक्षक भी चात्रों की स्क्रीन को आसानी से देख सकेंगे इसके साथ ही उन्हें भी फोकस मोड का कंट्रोल मिलेगा कंपनी का मानना है कि यह फीचर चात्रों और सिक्षकों के बहुत काम आएगा ग्याथो फोकस मोड के आक्टिवेट होने के बाद वर्चुल क्लास के दौरार स्टूरेंट्स अपने साथियों को नहीं देख पाएंगे भारत के दिहास में आज की तारिक कई कार्णों से है दर्च भारत के प्रशासनिक सुधारों के लिए पिट्स इंडिया विधैक ब्रिटिश संसद में 1784 को पेश हुआ था भारत में निर्मित पहले विमान हिंदुस्तान ट्रेनर दो ने पहली उडान 1951 में भरी थी रास्रिय राजमार्ग लोगसभा में 1956 को विधैक आज़ी के दिन पारित हुआ था भारत ने 2008 में मर्टी बैरल डॉकेट लॉनवर MBRL विपिन सिस्टम पिनाक का सफल परीक्षन आज़ी के दिन किया था प्रसिद अर्थ श्रास्री और रिजर्व बैंक के पूर्व गवर्डर चकरवर्थी संगराजन को 2008 में राजसभा के लिए नामेत आज़ी के दिन किया गया था भारतिय अभिनेत्री श्रीदेवी का ज़न में 1963 में आज़ी के दिन हुआ था भारतिय सिनमा की प्रसिद अभिनेत्री बैजवन्ती माला का ज़न 13 अगस्त 1936 को आज़ी के दिन हुआ था प्रसिद भारतिय महिला करांतिकारी भीकाजी कामा का निधन 1936 को आज़ी के दिन हुआ था भारत की विरांगाना अहेले अबाई होलकर कानिधन 1795 को आज़ी के दिन हुआ था अब आई ये जानते हैं सराफ़ बाजार और पेट्रोल डीजल के क्या थे भाव इसके साथ ही राज़ानी पट्टा में पेट्रोल की कीमत 104.42 रुपे प्रती लीटर और डीजल के दाम 95.5 रुपे प्रती लीटर थे कल हमारे दोहरा पूछे गए सवाल का जवाब आप में से बहुत सारी यूजर ने हमें कॉमेंट करके दिया था उसके लिए आपका बहुत बहुत हने बाद आप में से जिन यूजर का कमेंट हमें अच्छा लगा है उनके नाम है की ओर आज का सवाल कुछ इस प्रकार है आपके नुसार बिहार सरकार का घर घर स्मार्ट प्रिपेट मीटर लगाने का फैसला सही है या नहीं अपने जबाब हमें कॉमेंट करके जरूर बताएं इसके साथ ही आज के लिए बस इतना ही बिहार की बड़ी खबरों से अपडेटेट रहने के लिए हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन दबाना ना भूले धन्यवाद